हेलो दोस्तों, आप सभी को मेरी तरफ से राम राम सा। आज हम आप लोगों के साथ vrat recipe शेयर करने वाले हैं, जिसमें हम परांठे बनाना बताएंगे, जिसको बनाना एकदम से आसान है और बहुत ही ज़्यादा आपके ये परांठे सॉफ्ट बनेंगे। आप इन्हें ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आप इसे किसी भी व्रत में बनाकर खा सकते हैं। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हमने यहाँ आधा कप समा के चावल लिए हैं, जो इस तरह के होते हैं, जिनको हर जगह अलग-अलग नाम से जाना जाता है। अब इसे हम मिक्सी जार के अंदर डाल देंगे और सेम उसी कप से हमने यहाँ आधा कप साबूदाना लिया है, इसको भी हम मिक्सी जार के अंदर डाल देंगे। इन दोनों की मात्रा आप थोड़ी कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं कि आप इसे आधा आधा कप ही लें। इसको देखो हमने अच्छे से पीस कर तैयार कर लिया है। इसको एकदम से बारीक पीसना है। अब इसे हम एक बड़े बर्तन के अंदर डाल देंगे और देखो इसको हमने एकदम से अच्छे से पीस कर तैयार किया है। अब इसके अंदर हम बाकी की भी चीज़ें ऐड कर देते हैं। आधा कप हमने यहाँ दही लिया है। दही आप नॉर्मल भी ले सकते हैं और खट्टा भी ले सकते हैं। अगर आप व्रत में दही नहीं खाते तो आप सीधा इसे पानी से भी बना सकते हैं। अब इसके अंदर हमने एक कप पानी लिया है, जिसको हम थोड़ा-थोड़ा करके इसके अंदर डालेंगे और साथ में इसे मिक्स करते जाएंगे। साबूदाना पानी को बहुत ही ज़्यादा अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लेता है, इसके लिए ये देखो थोड़ा थिक हो चुका है। अब इसके अंदर हम थोड़ा सा पानी और ऐड करेंगे। वैसे हमने इसके अंदर टोटल एक कप जितना पानी ऐड किया है। अगर आपका दही ज़्यादा थिक है तो आप इसके अंदर एक कप जितना पानी डाल सकते हैं। अगर दही थोड़ा सा लिक्विड है तो आप इसमें थोड़ा पानी कम डालिएगा। और देखो हमें इस तरह का बैटर बना के तैयार करना है, जो ना ज़्यादा थिक है और ना ही ज़्यादा ये पतला है। अब इसके अंदर हमने दो से तीन बारीक कट की हुई हरी मिर्च ऐड की है। इसकी मात्रा आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। एक चम्मच के लगभग हमने यहाँ साबुत जीरा ऐड किया है। आधा चम्मच के लगभग काली मिर्च पाउडर ऐड की है और आधा चम्मच के लगभग हमने यहाँ व्रत वाला काला नमक ऐड किया है। और थोड़ा सा इसके अंदर हम खट्टापन लाने के लिए एक चम्मच के लगभग अमचूर पाउडर ऐड करेंगे। ये अमचूर पाउडर घर पे पिसा हुआ है, मार्केट वाला यूज़ नहीं करना है। और एक चम्मच हमने इसके अंदर पिसी हुई चीनी ऐड की है और एक कप हम इसके अंदर उबले हुए आलू डालेंगे, जिसको हमने अच्छे से ग्रेट कर लिया है। एकदम से बारीक होना चाहिए, जिससे हमारे परांठे के अंदर बाइंडिंग अच्छी आएगी और अच्छे से हल्के क्रिस्पी भी बनेंगे। अब इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को याद करके ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और पास के बेल बटन को आल पर प्रेस करना ना भूलें, ताकि हमारे आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। अगर आप हमारे चैनल की और भी vrat recipe या फिर राजस्थानी रेसिपी देखना चाहते हैं तो ऊपर के आई बटन पे क्लिक करें या फिर आप हमारे चैनल पे जाके देख सकते हैं। हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब थोड़ा सा पानी और ऐड करेंगे क्योंकि हल्का थिक हो चुका है। ये पानी जो हमने एक कप लिया था उसमें से हमने थोड़ा सा बचा के रखा था, वही इसके अंदर हमने ऐड किया है।
वैसे आप इसकी थिकनेस अपने हिसाब से भी रख सकते हैं। अगर आपको परांठा थोड़ा सा सॉफ्ट चाहिए तो आप इसके अंदर थोड़ा पानी और ऐड कर लें और इसकी थिकनेस थोड़ी सी पतली रखें। अगर आप इसके बैटर को थोड़ा थिक रखेंगे तो आपके परांठे थोड़े से थिक होंगे। अब हम थोड़े से तवे के ऊपर तेल लगाएँगे। हमने यह मूंगफली के तेल का यूज़ किया है। व्रत में इसी को ही खाते हैं या फिर आप घी का यूज़ कर सकते हैं। आप तवे की जगह पैन का भी यूज़ कर सकते हैं। देखो हमारा बैटर इस तरह का है। इससे ज़्यादा लिक्विड नहीं होना चाहिए, वरना आपके परांठे बनने में थोड़ी दिक्कत देंगे। अब हम तवे पे इस तरह से चम्मच की हेल्प से डाल देंगे और देखो ये अपने आप फैल जाएँगे। इसे ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी आपको बनाने में। और इस तरह से चम्मच से हम इसे थोड़ा सा टैप करेंगे तो देखो कितनी आसानी से ये फैल चुका है। इसकी मोटाई और इसकी साइज़ अपने हिसाब से रख सकते हैं। अगर आपका कोई भी सवाल है वो भी आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, हम उसका रिप्लाई ज़रूर देंगे। जब ये अच्छे से सेक जाएगा तो हल्का ऊपर से ड्राई हो जाएगा। अब इसे हम पलट देंगे और इसे भी हम दूसरी साइड से अच्छा क्रिस्पी होने तक पका लेंगे। थोड़ा सा इसके साइड में हम तेल लगा देंगे या फिर घी लगा देंगे और इसे हम लो आंच पे हल्का क्रिस्पी होने तक पकने देंगे। थोड़ी देर में ये बनकर तैयार हो जाएगा। इसे हम पलट देंगे और देखो कितने अच्छे से बनकर तैयार हुआ है। अब हम इसी तरीके से बाकी के सभी परांठे बनाकर तैयार कर लेंगे। उम्मीद करती हूँ आपको रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। आपका एक लाइक हमें बहुत ही ज़्यादा मोटिवेट करता है ताकि हम आपके साथ इसी तरीके से डिफरेंट और यूनिक रेसिपी शेयर कर पाएँ। लो जी, हमारे Vrat ke parathe बनकर तैयार हो चुके हैं, जिन्हें आप दही के साथ, व्रत चटनी के साथ या फिर चाय के साथ सर्व कर सकते हैं। और देखो कितनी आसानी से टूट रहे हैं, कितने सॉफ्ट बने हैं। आप इन्हें ज़रूर ट्राई करें। तो चलिए हम फिर मिलते हैं नई रेसिपी के साथ अगली बार। तब तक के लिए आप सभी को मेरी तरफ से राम राम सा।